हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास आठ से लेसन नंबर सिक्स, जिस लेसन का नाम है Awesome Assam। औसम का मतलब होता है शानदार, ओके। शानदार आसाम के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे और इसके, अ, कहानी को देखेंगे कि ये किस तरह से इसमें समझाया गया है। दोस्तों, अगर इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई कन्फ्यूज़न आप लोग को रह जाएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। Assam is a state located in the north, north eastern part of India. देखिए, बताया जा रहा है कि Assam is a state, Assam एक ऐसा राज्य है located in the north eastern part of India, जो भारत के पूर्वी, उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है, ठीक ना। यानी, अ, हम लोग इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि आसाम भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित एक राज्य है, ओके। अब देखिए यहाँ पर आगे बताया जा रहा है कि it is situated just below, it is situated just below, ये ठीक नीचे स्थित है किसके, the eastern Himalaya foot hills. देखिए ये किसके नीचे स्थित है, यहाँ पर हम बता दें फुट हिल्स का मतलब होता है कि, अ, पहाड़ियों के नीचे की छोटी पहाड़ियाँ, ओके। फुट हिल्स का मतलब पहाड़ियों के नीचे की छोटी पहाड़ियाँ। तो हम लोग इसको ऐसे कहेंगे कि यह पूर्वी हिमालय के निचली पहाड़ियों के, अ, ठीक नीचे स्थित है, okay. It is surrounded by, यह घिरा हुआ है, यह घिरा हुआ है the state of Arunachal Pradesh, या अरुणाचल प्रदेश, अ, से घिरा हुआ है, मणिपुर से घिरा हुआ है, मिजोरम से घिरा हुआ है, नागालैंड से घिरा हुआ है, त्रिपुरा एंड मेघालय। देखिए ये जो राज्य है वो कई राज्यों से घिरा हुआ है, तो, अ, उसमें अरुणाचल प्रदेश से घिरा हुआ है, मणिपुर से, मिजोरम से, नागालैंड, त्रिपुरा और मेघालय जैसे राज्यों से घिरा हुआ है। विच टुगेदर विथ आसाम, जो आसाम के साथ, विच टुगेदर विथ आसाम, जो आसाम के साथ are known as the seven sister, जो आसाम समेत या आसाम के साथ सात बहनों के रूप में जानी जाती हैं, ओके। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ बताया जा रहा है कि Dispur is the capital of Assam, यानी जो दिसपुर है वो आसाम की राजधानी है। हमको पता है कि आप सभी लोग जानते होंगे कि जो आसाम है वो दिसपुर की राजधानी है, सॉरी जो दिसपुर है वो आसाम की राजधानी है। Assam is a land of full natural beauty. Assam की जो ज़मीन है वो, वो प्राकृतिक सुंदरता से भरी पड़ी है, ओके। या फिर आप लोग इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि आसाम की, आ, आसाम प्राकृतिक सुंदरता से भरा हुआ है। आगे देखिए, इट हैज़ ब्लू हिल्स, आ, इसके, आ, नीले नीले, आ, पर्वत हैं, पहाड़ हैं, डेंस फॉरेस्ट, घने जंगल हैं, with rivers and flora and fauna. देखिए फ्लोरा एंड फन्ना का मतलब होता है कि विशेष पेड़ पौधे और जीव जंतु, ओके।
Big rivers and fertile valley. Fertile valley का मतलब होता है उपजाऊ घाटी। ओके, तो हम लोग इसको इस तरह से कहेंगे कि इसमें नीली पहाड़ियाँ, विशेष पेड़ पौधे और जीव जंतुओं से आ, भरे घने जंगल, बड़ी नदियों और उपजाऊ घाटियाँ, मतलब घा, उपजाऊ घाटियों में भरा पड़ा है या उपजाऊ जैसी घाटी यहाँ पर स्थित है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। Assam is the world largest tea growing state in India. Assam जो है विश्व का सर्वाधिक चाय उपजाऊ करने वाला राज्य है। ओके, मतलब आसाम वो एक राज्य है, आसाम भारत का एक ऐसा राज्य है जो पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा चाय की उत्पादन करता है। The great Brahmaputra river flowing through the Assam, जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो आसाम से होकर के ही बहती है। Agriculture is the main occupation here, जो कृषि है वो यहाँ का मुख्य पेशा है, या यूँ हम लोग कह लें कि जो कृषि है वो यहाँ का आ, मतलब यहीं पर यहाँ पर कृषि ही ज़्यादा होता है। तो यही लाइन ठीक रहेगा कि कृषि यहाँ का मुख्य पेशा है। राइस, चावल, फ्रूट जो फल हैं, जूट हैं, सुगरोकैन है, and tea are the chief agriculture products of India, sorry हाँ प्रोडक्ट्स ऑफ स्टेट। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि चावल, फल, जूट, गन्ना और चाय यहाँ के मुख्य कृषि उत्पादक हैं। Okay, the state is also rich in natural resources such as oil, gas, coal and limestone. देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये जो राज्य है, this the state is also rich, जो ये धनी है वो, uh, जो यह राज्य है वो और भी धनी है नेचुरल रिसोर्सेज, मतलब प्राकृतिक संसाधनों में, मतलब प्राकृतिक संसाधन कुछ ऐसे भी हैं जिसमें धनी है, जैसे यहाँ पर अधिक मात्रा में तेल मिलता है, गैस मिलते हैं, कोयले मिलते हैं और चूना पत्थर पाए जाते हैं। तो हम लोग इसको सीधा लाइनों में या सीधा अगर शब्दों में हमको कहना होगा तो हम यह कहेंगे कि यह राज्य प्राकृतिक संसाधनों जैसे तेल, गैस, कोयला और चूना पत्थर से भी धनी है। ओके, अब चलिए नीचे वाली लाइनों को हम लोग देखते हैं और इस नीचे वाली लाइन को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये नीचे वाला थोड़ा सा लाइन डिफ़िकल्ट है, तो आ, मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग इस पर विशेष ध्यान दें ताकि आप सभी लोग को पूरा जो कंफ्यूजन है वो पूरी तरह से दूर हो जाए।
The traditional craft like देखिए ट्रेडिशनल का मतलब होता है पारंपरिक और क्राफ्ट का मतलब शिल्प लाइक का मतलब जैसे। तो अब इसको आप लोग धीरे धीरे समझते जाइएगा। द ट्रेडिशनल क्राफ्ट लाइक पारंपरिक शिल्प जैसे पोएट्री पोएट्री का मतलब होता है मिट्टी के बर्तन एंड टेराकोटा वर्क और टेराकोटा के काम ब्रेस क्राफ्ट और पीतल के शिल्प ज्वेलरीज मेकिंग आभूषणों को बनाना बम्बू क्राफ्ट यानी बाँस के शिल्प silk and weaving silk and cotton weaving और रेशम और सूत की बुनाई एंड वुड क्राफ्ट्स और लकड़ी के शिल्प are the some major sorry हाँ major resources of the self employment for the people of Assam यानी आसाम के लोगों के मुख्य स्वराज संसाधन है सॉरी साधन है। तो हम लोग इसको कह सकते हैं, या पूरी लाइन को मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि the traditional craft like pottery and cotton work यानी पारंपरिक शिल्प जैसे मिट्टी के बर्तन और टेराकोटा के काम brass brass craft jewelleries making bamboos यहाँ पर देखिए ब्रास क्राफ्ट यानी पीतल पीतल के शिल्प ज्वेलरीज मेकिंग आभूषण बनाना बम्बूस क्राफ्ट बाँस के बाँस के बाँस के शिल्प and silk and cotton weaving यहाँ पर देखिए सिल्क एंड कॉटन वेबिंग का मतलब ये होगा कि रेशम और सूत की बुनाई एंड वुड क्राफ्ट और लकड़ी के शिल्प are the some major source of the self employment for the people of Assam यानी आसाम के लोगों के प्रमुख स्व रोजगार के साधन है। Okay Assam is also famous for its national peak यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि Assam is also famous for its national peak यानी आसाम अपने राष्ट्रीय उद्यानों के लिए भी प्रसिद्ध है। Okay a national peak is a large area of forest land इसमें बताया जा रहा है कि राष्ट्रीय उद्यान एक बहुत बड़ा जंगल का क्षेत्र होता है। एरिया का मतलब क्षेत्र होता है। लार्ज एरिया का मतलब एक लंबा एक लंबा क्षेत्र। ओके तो a national peak is a is a large area of a forest land यानी राष्ट्रीय उद्यान एक बहुत बड़ा जंगल का क्षेत्र होता है। The government looks after this peaks सरकार इन उद्यानों के उद्यानों की देखरेख करती है या देखभाल करती है। The the Kaziranga national national peak is a famous The Kaziranga National Park is a famous wildlife sanctuary. देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक जो क्षेत्र है, प्रसिद्ध जो क्षेत्र है, वो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले आपको सैंक्ट्यूरी का मतलब बता दें। इसका मतलब होता है कि पशु पक्षियों के सुरक्षित वितरण का स्थान, ठीक ना, यानी पशु पक्षियों के रहने का एक स्थान। तो इसके पूरे हिंदी को आप लोग समझ लीजिए इस तरह से कि the Kaziranga National Park is a famous wild sanctuaries. इसका मतलब ये है कि कंगारी राष्ट्रीय उद्यान एक प्रसिद्ध वन्य वन्य जीवन अभ्यारण्य है, ठीक ना, यानी जीवन को रखने वाला एक स्थान है, ठीक। अब देखिए आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि rhinoceros, elephants, leopards and the Indian Indian bisons are the some of animals you can see in the Kaziranga. इसमें बताया जा रहा है, आप लोग इस को मतलब ध्यान से देखिए, इसमें ये समझाया जा रहा है कि गेंडा, हाथी, तेंदुए और भारतीय जंगल भैंसे भैंसे कुछ ऐसे जानवर हैं जिन्हें आप काजीरंगा में देख सकते हैं, ठीक ना। यहाँ पर राइनोसोरस का मतलब गेंडा होता है, ठीक ना। तो एक बार फिर से आप लोग समझ लीजिए कि गेंडे, हाथी, तेंदुए और भा और भारतीय जंगली भारतीय जंगली भैंसे कुछ ऐसे जानवर हैं जिन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक। You can go an open jeep, या आप एक खुली जीप में भी जा सकते हैं, कार या फिर कार में भी जा सकते हैं, और मिनी बस, या फिर अगर आपको मन करता है तो आप मिनी बस, एक छोटे से बस में जा सकते हैं। इनटू द फॉरेस्ट, जंगल में, to see these wild animals. Wild animals मतलब जंगली जानवर। इन जंगली जानवरों को आप देखने के लिए इन, इन छोटी छोटी या तो आप खुली जीप में जा सकते हैं, कार में जा सकते हैं, या फिर छोटी सी बस में जा सकते हैं इन जंगली जानवरों को देखने के लिए। इफ़ यू लाइक, यदि आप चाहें, you can travel on elephants back as well. यदि आप चाहें तो आप किसी हाथी के पीठ पर भी बैठ करके घूम सकते हैं। ओके, तो चलिए अब आगे यहाँ पर देखते हैं। The people of Assam speak Assamese और असम्स। यहाँ पर देखिए जो बताया जा रहा है, आसाम के लोग आसामी भाषा बोलते हैं। Assam is also land of festival. जो आसाम है, आसाम त्योहारों का एक भूमि भी है, ठीक ना। Bihu is a famous Assam festival. जो बिहू है वो आसाम का एक बहुत ही प्रसिद्ध त्यौहार है। It is celebrated in the month of April, या अप्रैल के महीने में मनाया जाता है। पीपुल फ्रॉम ऑल रिलीजियस, यानी सभी धर्म के लोग, सभी धर्म के लोग, रिलीजियस यानी धर्म, धर्म के लोग take the part in the celebration, इस सेलिब्रेशन में या इस बिहू जैसे त्यौहार में भाग लेते हैं। The celebration go on for the whole months, जो जो ये त्यौहार है ये पूरे महीने तक मनाया जाता है। यंग मैन एंड वोमेन, नौजवान लोग और नौजवान औरतें, देखिए यहाँ पर वियर यानी पहनते हैं gold, gold covered silk dresses and do a special dance called Bihu. देखिए युवा, युवा पुरुष और महिलाएँ स्वर्ण रंग के वस्त्र पहनते हैं, पहनते हैं और एक, एक विशेष नृत्य करते हैं जिसे हम लोग बिहू के नाम से जानते हैं, ठीक ना। Boat race are held during Bihu, और बिहू में एक बोट रेस भी होता है। आप लोगों ने देखा भी होगा कि कभी-कभी टीवीओ में आप लोगों ने देखा होगा कि ढेर सारे नाव एक साथ रेस के लिए लगाते हैं, वो बिहू का ही एक भाग है, ठीक ना, वो बिहू में ही होता है। Many teams take part in these race, बहुत सारे टीम इस रेस में भाग लेते हैं। एंड लॉट ऑफ पीपुल, और बहुत सारे लोग watch them from the river bank, और बहुत सारे लोग नदी के किनारे से बैठ करके इनका आनंद लेते हैं या इनको देखते हैं कि रेस कैसे हो रहा है। दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि जितना भी मैंने पढ़ाया है आप सभी लोग को बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। लेकिन अगर इसके बाद भी अगर कोई इसमें गलती रह गई हो तो आप लोग प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हम उस गलती को अगली बार सुधारने की अवश्य कोशिश करेंगे। Thank you for watching.